नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Agri knowledge पे, जहां पर एक बार फिर मैं एग्रीकल्चर के बेसिक क्वेश्चन का वीडियो लेकर आया हूं। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में दिए गए बेल आइकन को जरूर हिट करें। फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोगों तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं ऐसे ही और वीडियो आपको दे सकूं। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। हेरोइन नामक औषधि पदार्थ किससे प्राप्त होता है? जो हेरोइन नामक औषधि पदार्थ होता है ये किस पौधे से प्राप्त होता है? भांग, पोस्त, तंबाकू या कवक। Option number B is the right answer. जो हेरोइन है यह पोस्त नामक पौधे से प्राप्त होता है, जिसे कि अफीम कहते हैं। और अगर हम यहाँ पे कवक की बात करते हैं तो कवक से भी हमें कुछ औषधिक पदार्थ प्राप्त होते हैं, जैसे कि पेनिसिलिन। पेनिसिलिन बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है जो कि पेनिसिलियम नोटाटम नामक कवक से प्राप्त होती है। Next question, Norman E Borlaug को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया? कृषि, शांति, रसायन या खेल? फ्रेंड्स, यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, जैसे कि ना, नॉर्मन ई बोरलाग को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में मिला और जो बोरलाग पुरस्कार होता है यह किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, जो बोरलाग थे तो इनके ही नाम पर बोरलाग पुरस्कार कृषि क्षेत्र में दिया जाता है, मगर बोरलाग को खुद नोबेल पुरस्कार शांति के क्षेत्र में दिया गया था। इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुक्का तंबाकू में कितने प्रतिशत निकोटीन होता है? डेढ़ से ढाई प्रतिशत, ढाई से साढ़े तीन प्रतिशत, साढ़े तीन से पाँच प्रतिशत या छः से सात प्रतिशत। So option number D is the right answer. जो हुक्का तंबाकू होती है इसमें छः से सात प्रतिशत निकोटीन पाई जाती है। अगर हम सिगरेट, सिगार और बीड़ी तंबाकू की बात करें तो इनमें क्रमशः जैसे सिगरेट में डेढ़ से ढाई प्रतिशत और जो सिगार होती है उसमें ढाई से साढ़े तीन प्रतिशत और जो बीड़ी तंबाकू होती है उसमें साढ़े तीन से पाँच प्रतिशत निकोटिन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गन्ने की फसल में पेड़ी लेने की सलाह दी जाती है एक वर्ष तक, दो वर्ष तक, तीन वर्ष तक, चार वर्ष तक। फ्रेंड्स, जो गन्ने की फसल होती है रेटूनिंग की सलाह कितने साल तक लेने के लिए दी जाती है? तो इसमें ऑप्शन आपका ए सही होगा, रेटूनिंग एक साल के लिए ही उपयुक्त मानी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑलिवीकल्चर किससे संबंधित है? सब्जियों से, फलों से, जैतून से, फूलों से। So option number C is the right answer. जो ऑलिवीकल्चर है यह जैतून की कृषि से संबंधित है। फ्रेंड्स, ऐसे ही एक मिलता जुलता शब्द है जैसे ओलरीकल्चर, जिसमें कि सब्जियों के उत्पादन का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेबीज वैक्सीन को किसने तैयार किया? फ्रेंड्स, जो रेबीज के अगेंस्ट वैक्सीन थी उसको किस वैज्ञानिक ने तैयार किया था? Jenner, Pasteur, Nicolai, Thomas Whipple. So option number B is the right answer. जो रेबीज के अगेंस्ट जो वैक्सीन तैयार की थी उसे पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने तैयार की थी, जो कि फ्रांस के रहने वाले थे और उन, इन्होंने 1885 में इस वैक्सीन को तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाष्पोत्सर्जन की दर को मापने का यंत्र है। वाष्पोत्सर्जन की दर को किस यंत्र से मापा जाता है? Atmometer, auxanometer, altimeter, barometer. So option number A is the right answer. वाष्पोत्सर्जन की दर को एटमोमीटर से मापते हैं। अगर हम ऑक्जेनोमीटर की बात करें तो पौधे की वृद्धि को ऑक्जेनोमीटर से मापा जाता है। और अगर विमानों की ऊंचाई की बात करें तो यहाँ पर विमानों की ऊंचाई को अल्टीमीटर से और वायुमंडल के दाब को बैरोमीटर से मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ पंचानवे। So option number B is the right answer. जो जवाहर रोजगार योजना थी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषक भारती किस तरह की पत्रिका है? फ्रेंड, जो कृषक भारती पत्रिका है जो कि चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर से प्रकाशित होती है, किस तरह की पत्रिका है? मासिक, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक या वार्षिक? So option number A is the right answer. जो कृषक भारती पत्रिका है यह एक मासिक पत्रिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यूटाक्लोर का व्यापारिक नाम है। जो हर्बिसाइड होता है ब्यूटाक्लोर, इसका व्यापारिक नाम क्या होता है? Lasso, machete, stamp, weeder. So option number two is the right answer. जो ब्यूटाक्लोर होता है इसका व्यापारिक नाम मचेटी होता है। अदर ऑप्शंस की बात करें तो एलाक्लोर का व्यापारिक नाम लासो और स्टाम्प जो है ये आपका पेंडीमिथिलिन का व्यापारिक नाम होता है और टू फोर डी का व्यापारिक नाम वीडर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरसों के तेल में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है। गॉसिपॉल, इरुसिक अम्ल, saponin, aflatoxin. So option number B is the right answer. सरसों में एरुसिक एसिड जो विषैला पदार्थ होता है पाया जाता है। अदर ऑप्शंस की बात करें जैसे गॉसिपॉल, ये आपका कपास में पाया जाता है, सेपोनिन आपका लूसर्न में पाया जाता है और एफ्लाटॉक्सिन मूंगफली में पाया जाता है, जो कि विषैले पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एरोइंग किस फसल से संबंधित है? गेहूं, मक्का, गन्ना, धान। तो एरोइंग होता क्या है? तो फ्रेंड्स गन्ने गन्ने के पुष्प को एरो कहते हैं और इस पुष्प के निकलने की क्रिया को ही एरोइंग कहते हैं। तो इस क्वेश्चन में आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। एरोइंग किस फसल से संबंधित है? तो गन्ना से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हंसाने वाली गैस है, किसे लॉफिंग गैस कहते हैं? ब्यूटेन, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन या nitrous chloride. Option number D is the right answer. जो नाइट्रस ऑक्साइड होती है इसे ही लॉफिंग गैस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुसुम के बीजों में तेल का प्रतिशत होता है? तीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत। Option number C is the right answer. कुसुम के बीजों में चालीस प्रतिशत तेल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धान्यों का राजा किसे कहते हैं? बाजरा, धान, मक्का, गेहूँ। Option number D is the right answer. जो किंग ऑफ सीरियल्स है इसे गेहूँ को कहते हैं, वीट को ही किंग ऑफ सीरियल कहते हैं। अगर क्वीन ऑफ सीरियल की बात करें तो मेज को क्वीन ऑफ सीरियल बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के पिता हैं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसे कहा गया है? Keynes, Robbins, Adam Smith, Marshall. Option number C is the right answer. जो एडम स्मिथ हैं इन्हें ही फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन दिवस, विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च, 21 मार्च, 22 अप्रैल, 16 October. So option number two is two is the right answer. जो विश्व वन दिवस है 21 मार्च को मनाया जाता है। अदर ऑप्शंस की बात करें जैसे 22 मार्च, 22 मार्च को विश्व जल दिवस, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस और 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है।
Next question, NRC for weed science कहाँ स्थित है? National research centre for weed science कहाँ पर स्थित है? Junagadh, Jabalpur, Nagpur, Indore. So option number B is a right answer. जो एनआरसी फॉर वीड साइंस है यह जबलपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा एक क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट है? क्लाइमेक्ट्रिक फल का उदाहरण कौन है? नींबू, अंगूर, केला, जामुन। So option number C is a right answer. जो केला है एक क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट है, बाकी आपका नींबू, अंगूर और जामुन नॉन क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट में रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक प्रोटीन किसकी हे में होती है? किस चारे से हम अगर हे बनाए तो सबसे अधिक प्रोटीन होती है? बरसीम, मक्का, बाजरा, lucerne. So option number D is a right answer. Lucerne की हे में सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती है। ऐसे ही अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करें कि सबसे अधिक कार्बोहाइड्रेट किसकी हे में होती है, तो बरसीम की हे में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है और लूसर्न की हे में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाई जाती है। ये फ्रेंड्स आपके लास्ट वीडियो का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। क्वेश्चन क्या है? ब्लास्ट किस फसल का रोग है? गेहूं, धान, गन्ना, जौ। इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। जो ब्लास्ट है यह धान का बहुत ही भयंकर रोग है। फ्रेंड्स ये आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है? केला का बंची टॉप रोग किससे होता है? वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। बाकी दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पेज से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं जहाँ पे आप Agri knowledge सर्च करके हमसे जुड़ सकते हैं। Thanks for watching.